नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। PM Modi का धुआंधार चुनावी प्रचार जारी। आज जम्मू और हरियाणा के हिसार में बड़ी रैली को किया संबोधित। कांग्रेस पर चुन चुन कर किया तीखा प्रहार। दो दिन में ही बिखर गई कांग्रेस की दिखावटी एकता। मैनिफेस्टो रिलीज में नहीं पहुंचे सुरजेवाला सैलजा, तो वहीं राम मंदिर में नाच गाना के बयान पर घिरे राहुल गांधी। केजरीवाल के इस्तीफे के बाद सीएम आवास को लेकर राजनीति तेज। आम आदमी पार्टी ने कर दी नई डिमांड, तो वहीं एमसीडी पैनल चुनावी नतीजों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का रुख करेगी आप। इक्कीस दिनों में दूसरी बार पटना पहुंचे JP Nadda. बीजेपी कार्यालय में सांसद और विधायकों के साथ बड़ी बैठक। नड्डा के दौरे को लेकर बिहार की राजनीति हुई गर्म। Israeli army ने कर दिया कंफर्म, बेटी जैनब संग मारा गया Hezbollah चीफ नसरल्लाह। आईडीएफ ने पोस्ट कर कहा, अब दुनिया को नहीं डरा पाएगा। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात PM Modi के धुआंधार चुनावी प्रचार की। जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के अंतिम फेज के लिए आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू में एक रैली की, तो वहीं हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए हिसार में बड़ी रैली को संबोधित किया। अपनी दोनों ही रैलियों के जरिए PM Modi ने विपक्ष पर करारा हमला बोला। जम्मू में एक विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए शहीद भगत सिंह की जयंती पर उन्हें नमन पीएम ने किया। अपने संबोधन में उन्होंने दो हज़ार सोलह की सर्जिकल स्ट्राइक को याद करते हुए कहा कि भारत ने दुनिया को बता दिया था कि ये नया भारत है जो घर में घुसकर मारता है। उन्होंने कांग्रेस पर सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगने का आरोप लगाया और कहा कि कांग्रेस आज भी इस मुद्दे पर पाकिस्तान की भाषा बोलती है। साथ ही हरियाणा में कांग्रेस की कलह को लेकर पीएम ने हिसार की रैली में कहा कि कांग्रेस में मुख्यमंत्री बनने के लिए मारामारी मची हुई है। बापू भी दावेदार है और बेटा भी दावेदार है, दोनों मिलकर बाकियों को निपटाने में लगे हुए हैं। चुनाव को लेकर PM Modi धुआंधार प्रचार तो कर रहे हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर में थर्ड फेज की वोटिंग वहां क्या चल रहा है और हिसार में PM Modi ने जो बोला, बोला वो कांग्रेस के लिए कितना बड़ा झटका।
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जो मुद्दे उठाते हैं उससे कांग्रेस पार्टी बौखला जाती है। अब देखिए कि जब से लोकसभा के चुनाव के बाद राहुल गांधी को जिस तरीके से पेश किया जा रहा था कि वो बदले बदले से हो गए हैं, बहुत ही मैच्योर राजनीति कर रहे हैं, कहाँ ये चुनाव प्रचार के दौरान राहुल गांधी कहीं नजर आ रहे हैं, there is no competition. और प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं, प्रधानमंत्री को मालूम है कि जम्मू का इलाका है और यहां पे उन्होंने बेहतर परफॉर्मेंस किया तो कुछ इंडिपेंडेंट्स और उतनी सीटें आ जाएगी उनके साथ मिलके कि वहां पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन जाएगी। आप उस मुहाने पे आ गए। जरा सोचिए, एक महीने पहले जब कांग्रेस पार्टी और नेशनल कॉन्फ्रेंस की का गठबंधन बना था तो उसमें ऐसा लग रहा था कि ये लोग बड़ी आसानी से सरकार बना लेंगे, लेकिन मामला बिल्कुल उलट गया। ठीक उसी तरीके से हरियाणा के अंदर ही जिस हिसाब से पिछले दस दिनों में भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ बढ़ा है, कांग्रेस पार्टी की मुसीबत बढ़ती चली जा रही है और राहुल गांधी अपने कैंपेन से कांग्रेस पार्टी के मनोबल को, नेताओं को और उनके चांसेस को, जीत के चांसेस को वो लिफ्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो ये फर्क बिल्कुल साफ-साफ नजर आ रहा है। प्रधानमंत्री मोदी लगातार जिस तरह से रैलियां कर रहे हैं, लग रहा है कि तीसरी बार फिर से वहां पे बीजेपी की सरकार बन जाएगी।
जी, तो PM Modi धुआंधार प्रचार में जुटे हैं, तो वहीं कांग्रेस पार्टी अपनी मुसीबतों में ही उलझी है। हरियाणा में राहुल गांधी की रैली में दो दिन पहले आपसी एकता का संदेश देने वाली कांग्रेस आज मैनिफेस्टो लॉन्च के दौरान बिखरी बिखरी नजर आई। दरअसल आज चंडीगढ़ में कांग्रेस पार्टी ने अपना मैनिफेस्टो लॉन्च किया। इस मैनिफेस्टो लॉन्च में पार्टी के दो बड़े नेता रणदीप सुरजेवाला और कुमारी सैलजा नहीं दिखाई दी। तो वहीं कांग्रेस के चालीस पेज के घोषणा पत्र में लोगों को पच्चीस लाख रुपए तक फ्री इलाज और महिलाओं को हर महीने दो हजार रुपए देने का वादा पार्टी ने किया है। साथ ही चुनाव के बीच कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी के बयानों की वजह से एक बार फिर से फंसती नजर आ रही है। दरअसल अयोध्या में हुए राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह को राहुल गांधी ने नाच गाना करार दे दिया, जिसको लेकर साधु संतों में काफी ज्यादा नाराजगी बढ़ गई है। क्या कुछ चल रहा है कांग्रेस पार्टी में?
कांग्रेस पार्टी का कुछ चल ही नहीं रहा, जो कुछ वो करना चाह रहे हैं वो हो नहीं पाता। कल आपने एक संदेश देने की कोशिश की, कई सारे नेताओं को आपने बाहर का रास्ता दिखा दिया कि ये बगावती हैं, विद्रोही हैं, डिसिप्लिन में रहना पड़ेगा। आपने कई सारे लोगों के खिलाफ एक्शन लिया। अब क्या करेंगे आप? आपके दो टॉप लीडर वो पहुंचे ही नहीं। नाराजगी मतलब अभी भी वो जारी है। और राहुल गांधी क्या क्या बयान वो दे दे रहे। देखिए टेलीविजन चैनलों पे क्या बहस चल रही है कि राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान में सिर्फ मुसलमान और हिंदुओं का अपमान। आप इस तरह की बातें कह देंगे, राम मंदिर में नाच गाना हो रहा है। तो ये जो राहुल गांधी अचानक से वो अपने पुराने ओरिजिनल फॉर्म में आए हैं, लोगों को याद दिला रहे हैं कि अयोध्या में कैसे हिंदू हार गए, और हम लोग जीत गए, कैसे आप राम मंदिर को लेकर के। तो कहने का मतलब यह है कि राहुल गांधी न संगठन को बचा पा रहे, न नेताओं के बीच कंफ्यूजन खत्म कर पा रहे और ना ही अपने प्रचार से वोटों को अपनी तरफ आकर्षित कर रहे हैं। इन तीनों ही मामले में हो वही रहा है जिससे नुकसान सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस पार्टी का होना है।
जी, तो चुनाव के बीच कांग्रेस मुसीबत में फंस गई है, तो वहीं आम आदमी पार्टी की तो मुसीबत खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के लिए नए घर की तलाश जोर शोर से हो रही है। माना जा रहा है कि श्राद्ध खत्म होते ही और नवरात्रि की शुरुआत में वो सीएम आवास खाली करके अपने दूसरे घर में शिफ्ट हो सकते हैं। केजरीवाल के लिए उनकी विधानसभा नई दिल्ली के अंतर्गत ही नया आवास तलाश किया जा रहा है। तो वहीं Arvind Kejriwal से पार्टी के कई विधायक, पार्षद, कार्यकर्ता और आम नागरिक उन्हें घर की पेशकश कर रहे हैं। इसी के साथ मुख्यमंत्री आतिशी ने आज कहा कि आम आदमी पार्टी सुप्रीम कोर्ट में असंवैधानिक, अवैध और अलोकतांत्रिक एमसीडी स्थायी समिति चुनाव के खिलाफ याचिका दायर करेगी। क्या चल रहा है आम आदमी पार्टी में?
देखिए, आम आदमी पार्टी में बस एक ही चीज चल रहा है कि कैसे Arvind Kejriwal को महान बताया जाए। यह खबर घर वाली, ये प्लांट की गई खबर है कि बहुत जल्दी छोड़ने वाले हैं। भाई छोड़ना तो पड़ेगा ही, लेकिन यह खबर प्लांट किया गया है, इसका मतलब है आगे कुछ ड्रामा होना है। बहुत मोहब्बत है सत्ता से Arvind Kejriwal को। आप देखिए कि किस तरीके से आतिशी मार्लेना को ये ट्रीट कर रहा है। कभी चिट्ठी दे रहा है तो कभी साथ में घूम रहा है, सड़कों का निरीक्षण कर रहा है, कभी आदेश दे रहा है कि सड़कों को ठीक करने की व्यवस्था करें, और मैडम चीफ मिनिस्टर कहती है यस सर, यस सर। कहने का मतलब यह है कि आम आदमी पार्टी में Arvind Kejriwal किसी भी व्यक्ति को इतना मजबूत होने देना ही नहीं चाहते कि वो पलट के वो उनको चैलेंज दे सके। सबसे बड़ी चीज, बार बार केजरीवाल इस अगले जब तक चुनाव नहीं होता है वो वही काम करेंगे कि जिसमें हर समय हर वक्त मीडिया में और लोगों में और सोशल मीडिया में लोग सिर्फ Arvind Kejriwal के बारे में बात करें। आज घर की बातें हो गई, कल कुछ और आ जाएगा, कल कुछ और था कि केजरीवाल साथ में चल रहे हैं, वो पीछे पीछे वो घूम रही हैं, तो कभी वो चिट्ठी दे रहे हैं। He wants to be in focus. और आतिशी मार्लेना कहीं साइडलाइन में नजर आए, ये उनकी पहली और सबसे बड़ी जरूरत है कि ताकि आतिशी मार्लेना के अंदर वो मनोबल ही पैदा ना हो सके कि वो अपने आप को मुख्यमंत्री समझ सके।
जी चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अगली खबर की। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda आज पटना पहुंचे। बड़ी बात यह है कि 21 दिनों के अंदर बीजेपी अध्यक्ष JP Nadda का ये दूसरी बार बिहार का दौरा है। आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर JP Nadda का यह दौरा काफी अहम माना जा रहा है। JP Nadda आज कई अलग अलग कार्यक्रम में शामिल भी हुए। साथ ही पटना में एक बड़ी बैठक भी रखी गई, जिसमें राज्य और केंद्र सरकार के मंत्री, सांसद, विधायक, एमएलसी, मंच प्रकोष्ठ के पदाधिकारी और प्रदेश स्तरीय नेता भी इस मीटिंग में शामिल हुए। क्यों पहुंचे हैं JP Nadda, क्या चल रहा है वहां?
देखिए, JP Nadda Bihar बार बार इसलिए पहुंचे हैं क्योंकि JP Nadda ने बिहार में भारतीय जनता पार्टी को तबाह और बर्बाद कर दिया है और उस वजह से अलग अलग खेमेबाजी हो रही है। वहां पे कई सारे खेमे बन के तैयार हैं, सब अपने आप को बड़ा लीडर समझ रहे हैं। कहने को तो कि कोई 25 लाख, कोई कह रहा है कि 25 लाख हमने कार्यकर्ता अभियान बनाओ में हमने कार्यकर्ता बना लिए हैं, पता नहीं क्या क्या बातें हो रही है। हकीकत क्या है कि भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा वर्ग ये समझ रहा है कि नीतीश कुमार के साथ हमें नहीं जाना चाहिए, लेकिन केंद्र में जो बीजेपी की सरकार है, वहां के जो लीडर है, केंद्र में जो लीडर है, उनको लगता है कि नहीं, नीतीश कुमार के साथ जाना चाहिए। नीतीश कुमार की दिक्कत यह है कि पार्टी के अंदर ही बवाल चल रहा है। अब ये एक अशोक चौधरी, जिनको अभी अभी आपने महासचिव बनाया, मंत्री भी है, वो इसलिए नाराज हो गए क्योंकि श्याम रजक को पार्टी में लिया गया, वो एक दलित लीडर है, आरजेडी में थे। तो खबर ये भी आ रही है कि वो दुबई में पहुंच गए हैं। अशोक चौधरी आज दुबई में है और दुबई में कौन है और साथ में तो तेजस्वी यादव भी दुबई में है। क्या खिचड़ी पक रही है? कुछ सीरियस पॉलिटिकल क्राइसिस बिहार में भारतीय जनता पार्टी के लिए उपजने वाला है। दिक्कत क्या है कि ऐसी कमरों में बैठ के, चाटुकारिता करके, दरबारी बन के, बड़े बड़े नेताओं को हाजिरी लगा करके कई सारे लोगों ने, खास करके भारतीय जनता पार्टी में इन लोगों ने बीजेपी की राजनीति को बिल्कुल घटिया स्तर पे ये लोग ले जा चुके हैं। और यही वजह है कि वहां प्रॉब्लम शुरुआत होती है तो किसी और को नहीं, राष्ट्रीय अध्यक्ष को ही उसको शांत कराने के लिए जाना पड़ता है।
जी, अब बात आज की आखिरी खबर की। इजराइल की सेना ने Hezbollha के चीफ हसन नसरुल्लाह के मरने की पुष्टि कर दी है। ये लेबनान के Hezbollha के लिए बहुत बड़ा झटका है। कल ही इजरायली एयरफोर्स ने बेरूत में कई हवाई हमले भी किए थे। Hezbollha के हेडक्वार्टर पर भी हमला हुआ था, जिसमें हसन नसरुल्लाह के होने की खबर थी। इजरायली धमाकों के बाद Hezbollha ने हसन नसरुल्लाह के मारे जाने को नहीं माना था। ऐसी रिपोर्ट भी आती रही कि हसन नसरुल्लाह जिंदा है। हालांकि एक इजरायली अधिकारी ने कहा था कि उन्होंने जो बम गिराए हैं उसमें नसरल्लाह का जिंदा बच पाना काफी मुश्किल है। अब इजरायली सेना ने एक ट्वीट कर उसके मरने की पुष्टि भी कर दी है। Hezbollha चीफ की हत्या हो चुकी है। अब क्या है इजराइल का आगे का प्लान?
देखिए, ये लोग तो शहीद होने के लिए जिहाद करते हैं, तो उनको लक्ष्य प्राप्ति करवा दिया इजराइल ने। क्या प्रॉब्लम है? दिक्कत यह है कि बॉम्बार्डमेंट हो रहा है लेबनान में और ईरान में बड़े-बड़े लीडर हैं, वहां के राष्ट्रपति हैं, वहां के मंत्री हैं, वो छिप रहे हैं बिल के अंदर। उनको खतरा लग रहा है कि इधर भी हमला हो सकता है। कहा तो ईरान ने कहा था कि हम बदला लेंगे कि किस तरीके से आपने हमास के चीफ को जो है खत्म कर दिया ईरान की धरती पे। अब ये जो पूरा का पूरा मसला जो सामने और समझ में आ रहा है वो ये कि वर्ल्ड कम्युनिटी इजराइल के ऊपर तमाम दबाव देती जा रही है और इजराइल है कि मानता नहीं। ग्राउंड फोर्सेस दो ब्रिगेड लेबनान के बॉर्डर पर रख दिया गया है और टैंकों से जमीनी हमला किया जा रहा है। It's a matter of time कि इजरायली सेना लेबनान के अंदर घुस जाए। लेबनान के डिप्लोमेट्स पूरी दुनिया से गुहार लगा रहे हैं, लेकिन कोई असर इजराइल पे इसलिए नहीं हो रहा है कि आज लेबनान की सरकार जो गुहार लगा रही है उनको ये समझ में आना चाहिए कि घर के अंदर अगर आप सांप पालोगे, आपने Hezbollha नाम के आतंकी संगठन को पनाह आपने क्यों दिया? आप अपने घर के अंदर में खुदकश हमलेवार और जिहादियों, आतंकियों को पनाह दोगे तो ये नतीजा होना ही चाहिए। और दुनिया भर के देशों को, ये तमाम लोग जो मानवता के नाम पे, तो ह्यूमैनिटी के नाम पे ये तरह तरह की बकवास कर रहे हैं, ये ज्ञान लेबनान को उस वक्त देना चाहिए था जब ये लोग आतंकियों को पनाह दे रहे थे। अब जब पासा उल्टा पड़ा है तो ये चीख चिल्ला रहे हैं। इजराइल सही कार्रवाई कर रहा है, ऐसी कार्रवाई कर रहा है कि जो दुनिया के कई सारे मुल्कों को इससे सीख लेने की आवश्यकता है।
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।